ये मासूम चहरा, ये दिल को छुजाने वालन अठखटपन और ये प्यारी सी हसी कैन सब को देखकर किसी को यकीन हो सकता है कि इस प्यारी सी बच्ची अनन्या को एक ऐसी खतरनाक बिमारी है जिससे बचने के लिए सिर्फ चार साल के उमर में इस इंजेक्शन के इतने निशान मिल चुके हैं कि अगर उनको गिनने लग जाएं तो इसके शरीर के निशानों के सामने इसके इस दुनिया में बिताएज जंदगी के दिन कम पड़ जाएं अनन्या को जंदा रखने के लिए हर तीन हफ़ते के बाद खुन की ज़रुत पड़ती है और चार साल की छोड़ी से उमर में ही अनन्या को अब तक सतर बार खुन चड़ाया जा चुका है बिमारी कुछ ऐसी है कि अगर वक्त पर खुन नहीं चड़ाया तो ये मुस्कान हर पल मायूसी में बदलती चली जाती है बिमारी अनन्या पर अपना ऐसा असर दिखाती है कि अनन्या खेलना तो दूर हसने तक की ताकत खो बैठती है अनन्या जन्म लेने के साथ ही अपने साथ कांगिनिटल, डिसर्थ्रोपोईटिक, अनीमिया यानी सीडिये नाम के एक ऐसी बिमारी लेकर पैदा हुई जो दस हजार बच्चों में से एक को होती है सीडिये होने की वजह से शरीर में खुन बनना बंद हो जाता है जिसकी वजह से हर तीन से चार हफ़ते के बाद बच्चे को खुन चड़ाना पड़ता है लेकर बिमारी है जिसको की बोलते हैं कंजनाइटल डिसिर्थ्रोपोई टेक अनीमिया लियमेंट टर्मस में आप बोल सकते हैं कि ये अल्मोस्ट थालिसी में जैसे बिमारी है जहां बच्चे का हर थोड़े समय में हेमोगलोपिन ड्रॉप हो जाता है लेकिन खुण चड़ाना इस बिमारी का काम चलाओ इलाज है जो सिर्फ 5 साल के उम्र तक ही दिया जा सकता है क्योंकि खुण चड़ाने से शरीर में आईरन की मातरा बढ़ने लगती है जिससे बढ़ा आईरन, दिल और लीवर को रोखना शुरू कर देता है अनन्या अगले महीने पांस साल के होने वाली है इसलिए अब अनन्या को खुन नहीं चढ़ाया सकता और अगर खुन चढ़ाया गया तो अनन्या पहले से भी जादा बीमार हो जाएगी अनन्या है राम है राम इतनी बाली नाक